Hello, welcome to abhimanu IAS. My name is M S Hussain और आज हमारे साथ हैं Rishabh Sodhi, जिन्होंने हरियाणा सिविल सर्विसेज एग्जाम में DSP पोस्ट को सिक्योर किया है। और आज हम इनसे जानेंगे कि क्या स्ट्रैटेजी रही इनकी, प्रीलिम्स के लिए क्या स्ट्रैटेजी रही, मेंस के लिए क्या स्ट्रैटेजी रही और जो इन्होंने, अ, इंटरव्यू की प्रिपरेशन किस टाइप से की और इनकी जो ओवरऑल जो एक जर्नी रही है एक स्टूडेंट से एक ऑफिसर बनने की। जैसे कि मैं जितने भी हमारे टॉपर्स हैं उनसे बात करता हूं, तो आज हम इनकी जर्नी जानेंगे कि क्या जर्नी रही है इनकी। तो सबसे पहले तो मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा अपने पूरे अभिमन्यु टीम की तरफ से, अ, Rishabh Sodhi का, अ, हरियाणा सिविल सर्विसेज एग्जाम में सिलेक्शन के लिए। Congratulation Rishabh।
Thank you sir.
जी। अ, ऋषभ, सबसे पहले तो ये बताइए कि, अ, आप कहाँ से, मतलब किस टाइप से आपने जब, अ, फर्स्ट टाइम रिजल्ट सुना, रिजल्ट देखा, तो सबसे पहला रिएक्शन क्या था और आपका क्या ये फर्स्ट जॉब है?
सर एक्चुअली मैं जब मेरा रिजल्ट आया था तो काफ़ी सुबह से नर्वस था, क्योंकि उस दिन लास्ट डे था इंटरव्यूज का फिफ्थ ऑफ फरवरी को।
जी।
तो सुबह से एंजाइटी शुरू हो गई थी क्योंकि पता था कि शाम तक आ रहा है रिजल्ट। तो I think around eight o'clock की बात है, मेरी फैमिली जो थी वो डिनर टेबल पे थे और मैं अभी अपने बेडरूम में ही था।
जी।
तो मैंने जब पीडीएफ देखी तो वो आई थिंक अभी फाइनल रिजल्ट की वीडियो पीडीएफ नहीं थी, वो मार्क्स वाइज जो कैंडिडेट्स इंटरव्यू में अपीयर हुए थे उनकी लिस्ट थी।
जी।
तो हड़बड़ाहट में मैंने देखा कि काफ़ी बच्चों मतलब काफ़ी लिस्ट में नीचे था, मतलब मेरा नाम जो रोल नंबर वाइज था ना।
जी।
तो एक बार तो कुछ समझ में नहीं आया कि क्या हो रहा है। फिर मैंने जल्दी जल्दी एक ए फोर पेज उठाया और लिखना शुरू किया कि मेरे मार्क्स इतने हैं और मेरे से आगे कितने बच्चे हैं।
जी।
तो तब मुझे रियलाइज हुआ कि I think I was in top thirty.
जी, जी।
तो तभी उसके बाद मैंने पेरेंट्स मतलब बाहर जंप आउट हुआ अपने बेडरूम के और पेरेंट्स को बताया कि फाइनली सिलेक्शन हो गया है। तो यार अभी सर्विस एलोकेशन एक रात दिन में मिल जाएगा। बट उस दिन काफ़ी स्लीपलेस रही नाइट, क्योंकि पता था कि सिलेक्शन फाइनली मिला है।
जी।
आ, बहुत खुश थे पेरेंट्स भी।
जी। एक्चुअली वो, वो रात कैसी गुज- गुजरी आपकी, जब आपको आपने जब, अ, फर्स्ट टाइम रिजल्ट देखा था, वो वहाँ पे आपको ये नहीं पता था कि कौन सा पोस्ट आया है मेरा, कौन सा एलोकेशन हुआ है या फिर सिलेक्शन हुआ है भी कि नहीं। एक परसेंट तो दिमाग में रहता ही है कि पता नहीं सिलेक्शन हुआ है कि नहीं, आगे किस टाइप से लेने वाले हैं ये लोग, कुछ आता पता नहीं है कि भले मेरा मार्क्स इतना है। तो वो रात जो बीती है, वो खौफनाक रात, वो कैसी थी?
आ, सर वो काफ़ी थोड़ी आ, मतलब थी एक डिप्रेसिंग रात थी, क्योंकि एंजाइटी थी कुछ गड़बड़ ना हो जाए कहीं, आ, मतलब कि ये जेन्युइन लिस्ट ही है ना, मतलब वो बार बार चेक करने की सारी रात चेक करता रहा दो तीन बजे तक कि जेन्युइन है। तो उसके बाद एक अनऑफिशियल पीडीएफ भी रिलीज हुई थी, फिर वो भी डाउट में था कि ये भी जेन्युइन है कि नहीं, मतलब तो काफ़ी रहा ऐसा।
जी।
और अगले दिन जब फाइनल लिस्ट में मैंने नाम देखा कि एलोकेशन हो गया है, तभी जाके जो कह सकते हैं कि रिलैक्स फील किया कि हाँ फाइनली एलोकेशन हुआ है कुछ और सेलेक्ट हो गए हैं, तब फील हुआ, थोड़ा सिंक इन हुआ फीलिंग।
जी। जी, जी। और चलिए ऋषभ, अपने बारे में कुछ बताइए कि आप कहाँ से बिलोंग करते हो, आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है?
सर ओरिजिनली मैं फरीदकोट पंजाब से हूँ और सिर्फ HCS में ये मेरा पहला अटेम्प्ट था।
जी।
और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर मैंने बैचलर्स कर रखी है एग्रीकल्चर में गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर से।
जी।
और उसके बाद सर 2021 में मैंने अपनी एमएससी एग्रो फॉरेस्ट्री में कंप्लीट की थी पीएयू लुधियाना से।
जी।
और 2020 में ही सर मेरा सिलेक्शन पंजाब पंजाब में एक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर की पोस्ट होती है ग्रुप ए की, उसमें भी हो गया था, बट वहाँ पर अभी ज्वाइनिंग नहीं हो पाई है कुछ कारणों के कारण। तो तब से मैं सिविल सर्विसेज की परीक्षा की तैयारी कर रहा हूँ और इस बार मुझे पहले प्रयास में ही यहाँ पे कामयाबी मिली है।
जी। जी। तो आप प्रिपरेशन मतलब सिविल सर्विसेज का इससे कर रहे थे, इसके साथ साथ कोई जॉब भी कर रहे थे या फिर पूरी डेडिकेटेड आप अपने प्रिपरेशन को दिया था आपने?
नहीं सर, अभी तो होल हार्टेडली मैं यूपीएससी को ही डेडिकेटेड था और हरियाणा और हरियाणा पीसीएस को भी डेडिकेटेड था।
जी। जी। अ, तो आप अपने बारे में बताइए कि जो प्रीलिम्स की जो स्ट्रैटेजी आपने फर्स्ट अटेम्प्ट में एक तो क्लियर किया आपने एससीएस को, ठीक है, और फर्स्ट अटेम्प्ट में आपको सबसे पहले तो डीएसपी रैंक आपको भी मिला, एक अच्छा पोस्ट भी मिला है आपको, ठीक है। तो क्या स्ट्रैटेजी थी आपकी जो प्रीलिम्स क्रैक करने की, क्या स्ट्रैटेजी रही आपकी जीएस की, चाहे आपकी बात करें या फिर सीसेट की बात करें, तो क्या स्ट्रैटेजी थी उनकी?
सर प्रीलिम्स जो है ना वो पिछले कुछ सालों से काफ़ी डाइसी होने लगा। मतलब पहले बहुत रिलेटिवली इजी हुआ करता था, आप एनसीईआरटी पढ़ के भी मतलब मैनेज हो जाता था, लेकिन आज की डेट में जो हिस्ट्री के क्वेश्चन है वो भी बहुत ट्रिकी आने लगे हैं, ज्योग्राफी के क्वेश्चन हैं उनका भी लेवल बहुत वास्ट हो गया है। तो मेनली जो मैंने सोर्सेज फॉलो किए थे, जो एंशियंट और मेडिवल हिस्ट्री के लिए मैंने एनसीईआरटीज फॉलो की थी और उसके साथ अपने खुद से नोट्स बनाए थे। और सर जो मॉडर्न थी उसके लिए स्पेक्ट्रम को थॉरली रिवाइज भी किया था और उसको उसके भी शॉर्ट नोट्स बना लिए थे। और आर्ट एंड कल्चर के लिए सर राजीव आहिर की जो हमारी स्टैंडर्ड बुक थी उसे फॉलो किया था। तो ज्योग्राफी में क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की जो एनसीईआरटीज थी उनको थॉरली किया था और उसके अलावा जीसी लियोंग भी फॉलो की थी।
जी।
और पॉलिटी के लिए सर लक्ष्मीकांत को फॉलो किया था। और हरियाणा के लिए सर एक पर्टिकुलरली अरिहंत की बुक आती है ब्लू कलर की, उसके उससे मैंने हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी जो भी था वो सारा हरियाणा का वहाँ से मैनेज किया था।
हम्म, जी।
और करंट अफेयर्स के लिए फिर सर मंथली मैगजीन्स जो आती हैं कोचिंग्स की उनको फॉलो किया था। और साइंस एंड टेक भी सर उन्हीं मैगजीन से फॉलो कर ली थी। जो सर सी सेट था, सी सेट के लिए सर मैंने यूपीएससी के पी वाई क्यूज जो थे और एचपीएससी के जो पी वाई क्यूज थे उनको फॉलो किया था सर।
जैसे कि आपने बताया कि जीएस के लिए आपने बताया अलग अलग सब्जेक्ट के लिए, पॉलिटी के लिए आपने बताया कि अ, अ, लक्ष्मीकांत, उसके बाद फिर इकोनॉमिक्स के लिए रमेश सिंह, या फिर बहुत सारे स्टैंडर्ड बुक हैं। तो क्या आपको ए, मतलब क्या एससीएस की अगर हम लोग बात करें, यूपीएससी को एक टाइम में हटा दें हम लोग, सिर्फ एससीएस की बात करें, तो क्या पॉलिटी के लिए पूरा लक्ष्मीकांत पढ़ने की पढ़ने की जरूरत है या फिर रमेश सिंह इकोनॉमिक्स के लिए क्या पढ़ने की जरूरत है?
सर पॉलिटी में एक्चुअली कुछ क्वेश्चन जो होते हैं वो थोड़े ट्रिकी होते हैं। आई थिंक इस बार प्रीलिम्स में भी एक आई थिंक सीआरपीसी से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया था, वो आपको लक्ष्मीकांत में नहीं मिलेगा वैसे। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए आपको इन डेप्थ नॉलेज चाहिए या फिर आप इसमें जो कहते हैं कि एक guess work, rough guess work कर सकते हैं।
जी जी। जी।
तो सर पॉलिटी तो आई थिंक एक ऐसी चीज़ है जिसे लक्ष्मीकांत को हमें घोट के पी जाना चाहिए, बिकॉज वो आपको मेंस में भी बहुत हद तक सपोर्ट करती है। तो प्रीलिम्स के लिए भी मतलब वो साथ साथ ही चलती रहती है प्रिपरेशन के, के दौरान, उसको भी फॉलो करते रहना चाहिए सर।
हाँ जी, अगर हम लोग बात करें मेंस की स्ट्रैटेजी की, तो मेंस के लिए क्या स्ट्रैटेजी अपनाई थी आपने?
अ, सर मेंस में बेसिकली चार एग्जाम्स होते हैं, एक इंग्लिश होता है, एक हिंदी होता है, एक जीएस होता है और एक ऑप्शनल का एग्जाम होता है।
जी।
तो सर जो जीएस का एग्जाम था उसका पैटर्न इस बार थोड़ा सा चेंज था। इस बार हमारे पास ट्वेंटी क्वेश्चंस थे और उसमें से जो पहले दस क्वेश्चन थे वो छः मार्क्स के थे और जो बाकी के दस क्वेश्चन थे वो फोर्टीन मार्कर थे।
जी।
तो जो क्वेश्चन थे सर वो काफ़ी ज़्यादा टाइम मैनेजमेंट का बहुत इस बार इशू रहा है, क्योंकि सिक्स मार्क्स के क्वेश्चंस में अ, तीन पेजेस थे और अ, जो फोर्टीन मार्कर था उसमें छः छः पेज का आपको दिया गया था।
जी।
और क्वेश्चंस कुछ इतने ट्रिकी थे जिनमें आप स्ट्रेच नहीं कर पा रहे थे। जैसे क्वेश्चन आईएनएस विक्रांत पे आया था फोर्टीन मार्क्स में, तो वो सर उस पर आप दो पेज से ज़्यादा या ढाई पेज से ज़्यादा स्ट्रेच नहीं कर पा, पा सकते, इवन आपके पास जितनी मर्जी नॉलेज हो।
जी। जी।
तो जीएस में इस बार काफ़ी ट्रिकी रहा है। पर उसके अलावा I think उसको कॉम्पनसेट करने के लिए जो इंग्लिश, हिंदी और ऑप्शनल थी मेरी स्ट्रेटजी वहाँ पर काफ़ी काम आई, क्योंकि मुझे पेपर वन के बाद जीएस के बाद रियलाइज हो गया था कि मुझे उसे कवर अप करना पड़ेगा। तो इंग्लिश जो थी सर वो मेरी थोड़ी सी ठीक रही है स्कूल टाइम से ही, तो इंग्लिश के लिए मैंने सिर्फ पी वाई क्यूज ही किए थे। और ग्रामर का जो सेक्शन है I think sir वो इंग्लिश में काफ़ी ज़्यादा स्कोरिंग होता है। अगर आपकी इंग्लिश और हिंदी दोनों में सर अगर आपकी ग्रामर के ऊपर अच्छी पकड़ है तो आप फ्री के मार्क्स हैं वो आप थर्टी ऑन थर्टी आप इजीली स्कोर कर सकते हैं, वो आपसे कोई छीन नहीं सकता। तो ये दोनों इंग्लिश के लिए तो सर पी वाई क्यूज ही काफ़ी थे।
जी।
और हिंदी के लिए सर अ, मैंने सॉल्ड हिंदी पेपर्स किए थे प्रीवियस हरियाणा के, और उसके अलावा थोड़े बहुत यूपीएससी के कर लिए थे।
जी।
और जो ऑप्शनल की स्ट्रैटेजी थी सर, ऑप्शनल में मैंने अपने खुद के नोट्स बनाए हुए थे, मेरा ऑप्शनल एग्रीकल्चर था।
जी।
उसके अलावा टीएनएयू टीएनएयू करके एक यूनिवर्सिटी है तमिलनाडु की, उनके ऑनलाइन नोट्स अवेलेबल हैं, उनको फॉलो किया था।
जी।
उसके अलावा कुछ जो एडिशनल टॉपिक्स थे वो मैंने इंटरनेट से कवर कर लिए थे, जैसे एग्रीकल्चर बिजनेस मैनेजमेंट के या इकोनॉमिक्स के या जो भी करंट अफेयर से रिलेटेड एग्रीकल्चर से नोट्स थे वो मैंने इंटरनेट से कवर कर लिए थे।
जी। और अगर हम लोग बात करें ऑप्शनल की, तो ऑप्शनल की प्रिपरेशन किस टाइप से की थी आपने और क्या ऑप्शनल था आपका?
सर ऑप्शनल मेरा एग्रीकल्चर था और ये बहुत वास्ट ऑप्शनल ऑप्शनल है।
जी। जी।
और दूसरा ये था कि जो यूपीएससी का सिलेबस था पेपर वन और पेपर टू का, उसको एक ही ऑप्शनल में उन्होंने डाल दिया था, तो और भी ज़्यादा वो बल्कि और काफ़ी एक्सक्रूशिएटिंग हो गया था सर।
जी।
उसके लिए सर फिर मैंने अपने खुद के हैंड रिटन नोट्स बनाए हुए थे जो मैं सिविल सर्विस के दौरान बना रहा था, तो वो उनको फॉलो किया। उसके अलावा सर जो तमिलनाडु के नोट्स थे उनको फॉलो किया। और उसके अलावा सर कुछ स्टैंडर्ड बुक्स हैं, जैसे एग्रोनॉमी की रेड्डी एंड रेड्डी है, सॉइल साइंस के लिए डी के दास है, प्लांट ब्रीडिंग की बी डी सिंह है, पैथोलॉजी की बी पी पांडे है, और बाकी के जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स थे जैसे हॉर्टिकल्चर थे या पोस्ट हार्वेस्ट थे वो सर मैंने ब्रीफ नोट्स बना लिए थे इंटरनेट से।
जी।
और इसके अलावा अगर हम लोग मेंस आंसर राइटिंग की बात करें कि आंसर राइटिंग कब से प्रैक्टिस करना चाहिए या फिर आपने किस टाइप से मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस की थी?
Sir I think main answer writing आपको एक बार जब आप प्रीलिम्स का सारा सिलेबस जो है वो थॉरली कवर अप कर लेते हैं, उसके बाद आपके पास सफिशिएंट नॉलेज बेस बन जाता है, तो आपको तब से स्टार्ट कर देना चाहिए मेंस आंसर राइटिंग।
जी।
और इनिशियली जो है आप डेली का आधा घंटा पौना घंटा तीन चार क्वेश्चंस लिख के उनको एवेलुएट करवा सकते हैं। और उसके बाद सर जब प्रीलिम्स के बाद अगर आपको श्योर है कि आप, अगर आप कॉन्फिडेंट हैं कि अगर आपका हो जाएगा सिलेक्शन प्रीलिम्स में, तो फिर आप तब से तो डेफिनेटली आप time to time and again आपको मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी चाहिए। उसमें आप दो घंटे तीन घंटे रेगुलर बेसिस पे आपको देने चाहिए। मैंने तो सर टेस्ट भी कुछ लिखे थे, I think around seven to eight test मैंने मेंस के, जीएस के और ऑप्शनल के लिखे थे, और हिंदी और इंग्लिश के भी दो दो टेस्ट लिखे थे सर।
जी। और अगर हम लोग बात करें इंटरव्यू प्रिपरेशन की, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बहुत कम टाइम मिला था आपको इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए, तो उस टाइम इंटरव्यू की प्रिपरेशन किस टाइप से किया, या फिर करंट अफेयर के लिए, या फिर हॉबीज के ऊपर अपना वर्क करना हो, या फिर मतलब ओवरऑल अगर हम लोग इंटरव्यू प्रिपरेशन देखें तो कैसे किया था आपने?
सर इंटरव्यू के लिए एक तो हमारा खुद का जो पर्सनैलिटी पार्ट होता है कि हमारी आ, क्या हमारा एजुकेशनल बैकग्राउंड है और हम जहाँ से आ रहे हैं उस एरिया के बारे में इंफॉर्मेशन है, उस एरिया से रिलेटेड क्या प्रॉब्लम्स हैं, और इसके अलावा हरियाणा की ओवरऑल जो सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल इश्यूज हैं उनको मैंने प्रिपेयर किया था। और इसके उसके अलावा सर जो नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर्स है सर, उनकी एक थरो प्रिपरेशन की थी, उनका आ, क्या इफेक्ट रहेगा इंडिया की पॉलिसीज के ऊपर, उनका एक अच्छे से शॉर्ट नोट्स ही प्रिपेयर किए थे, जस्ट फाइव फाइव पॉइंट्स, ताकि जब आप वो आपको क्वेश्चन पूछें तो फिर आप उनको एक सटीक आंसर दे सकें। जैसे मेरा ऑप्शनल एग्रीकल्चर था तो वहाँ पर एक I think expert subject matter expert थे जो एग्रीकल्चर से थे, तो उन्होंने इनिशियली मुझे हॉर्टिकल्चर के क्वेश्चंस पूछने स्टार्ट कर दिए थे, सीधा वैरायटीज ही पूछनी स्टार्ट कर दी थी।
जी। जी। जी।
तो वो थोड़ा मैं एक बार एंशियस हो गया था कि क्योंकि मुझे वो नहीं आ, आ पा रहा था, लेकिन उसको मैंने कवर अप करने के लिए फिर जो बाकी के क्वेश्चंस थे, जो जनरल डिस्कशन था, उस पर मैंने फॉलो अप पे कवर अप कर दिया था, कर लिया था सर।
जी।
और उसमें सर मुझे abhimanu IAS की तरफ से जो मॉक इंटरव्यूज थे उन्होंने बहुत हेल्प किया था सर। बंसल सर की मेरी पहली मॉक इंटरव्यू उन्हीं के साथ थी, तो उन्होंने मुझे बहुत ब्रश अप किया था।
जी।
मेरी जो हॉबीज थी उनको किस तरीके से मुझे प्रेजेंट करना है उनके सामने, इसके ऊपर भी उन्होंने मुझे काफ़ी हेल्प किया था और वो मुझे काफ़ी हद तक असिस्ट किया सर इस चीज़ ने।
जी। और कोई ऐसा इंसिडेंट जो अपने इंटरव्यू जब देने गए थे आप, ठीक है, उस टाइम कुछ घटा हो या फिर कुछ इंसिडेंट जो हमसे शेयर करना चाहते हो आप?
सर ये था कि जब इनिशियली मुझे हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए तो मुझे बहुत एकदम पैनिक फील हुआ कि यार ये नई क्वेश्चंस आ रहे हैं और आ, काम गड़बड़ हो जाएगा।
जी।
तो उसके बाद जो बाकी के थे, अ, जो, अ, पैनल मेंबर्स थे, उन्होंने कुछ क्वेश्चन पूछे, उनको मैंने बहुत अच्छे से फिर पकड़ने की कोशिश की। मुझे एकदम रियलाइज हुआ कि मैंने यहाँ पे एक मेंबर के साथ थोड़ी सी गड़बड़ कर दी है आंसर्स को थोड़ा ड्रॉप करके। तो बाकी जो चार पैनल मेंबर्स थे उनके साथ फिर मैंने बहुत, अ, मजबूती से अपने इंटरव्यू को संभाले रखा और वहाँ पर, अ, मुझे लगता है कि मेरे लिए वो फेवर में, मेरे लक में फेवर कर गया, क्योंकि otherwise it would have been a very dicey situation for me sir.
जी। जी। अ, Rishabh, अ, जैसे कि 2023 का नोटिफिकेशन भी आ गया है, बहुत सारे बच्चे अभी फिर से प्रिपेयर करने वाले हैं, तो उनके लिए क्या स्ट्रैटेजी, मतलब कुछ मैसेज जो उनके मतलब आप देना चाहो कि क्या किस टाइप से प्रिपरेशन करनी चाहिए, या फिर कोई मैसेज आप अपने तरफ से कुछ देना चाहो तो।
अ, <clears throat> सर जैसे आपने ऑलरेडी मेंशन किया कि नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है, तो ये है कि इस बार प्रीलिम्स आई थिंक फिर से उसी डाइसी सिचुएशन में रहे, अ, ट्रिकी क्वेश्चन, अ, आएंगे इस बार भी सर, और आई थिंक पिछली बार से ज़्यादा अच्छे लेवल के क्वेश्चन आएंगे और कॉम्पिटिशन सर ज़्यादा होगा क्योंकि पोस्ट भी कम है इस बार।
जी।
तो सर ये है कि आप अपनी जो स्ट्रैटेजी है उसको थोड़ा सा फाइन ट्यून करें विद, अ, प्रीवियस, अ, जो क्वेश्चन है उनको फॉलो करें, उनको अंडरस्टैंड करें कि किस तरीके की, अ, उसमें, अ, लैंग्वेज यूज़ की गई है, वो आपको काफ़ी हेल्प करेगी। और सर आंसर राइटिंग जो है मेंस की वो भी थोड़ा सा उनको फाइन ट्यून करें, क्योंकि, अ, एच पी एस सी ने जो जैसे छः पेज, अ, 14 मार्कर्स के लिए जैसे छः छः पेज देने शुरू कर दिए हैं, तो वो आपको अपना फाइन ट्यून करना पड़ेगा आंसर राइटिंग की कैसे आप कवर अप कर सकें, अ, प्रॉपर टाइम भी, टाइम में।
जी। थैंक यू Rishabh, आपने अपना कीमती वक्त दिया हमें, ठीक है, और जो भी इनपुट दिया है आपने अपने स्ट्रैटेजी के रिगार्डिंग, आई होप इनसे बहुत सारी चीज़ें सीखने को भी हैं और बच्चे सीखेंगे भी। तो आप हमें टाइम देने के लिए उसके लिए thank you and congratulation once again for your selection and, uh, uh, best wishes for your future.
Thank you sir, thank you sir.